इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। क्रिल ऑयल कैप्सूल के साथ AIWO CoQ10 omega तीन फैटी एसिड की आपूर्ति करता है, जो एक प्रकार का वसा है जो हमारे मस्तिष्क प्रणाली, हृदय स्वास्थ्य और प्रतिरक्षात्मक प्रतिक्रियाओं सहित विभिन्न प्रकार के शारीरिक कार्यों के लिए महत्वपूर्ण है। डॉट क्रिल में एपर और डीएचए का एक बड़ा हिस्सा फॉस्फोलिपिड के रूप में होता है और यह मछली के तेल की तुलना में बेहतर अवशोषित होता है। इसके परिणामस्वरूप क्रिल तेल की उच्च जैवोपलब्धता यानी कि अवशोषण की दर होती है और कोएंजाइम क्यू दस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। शरीर के लिए ऊर्जा पैदा करना। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, क्रिल को एचडीएल के स्तर को बढ़ाते हुए कुल कोलेस्ट्रॉल, एलडीएल और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करके स्वस्थ रक्त लिपिड स्तर को बनाए रखने में मदद करने के लिए प्रदर्शित किया गया है। दो, यह एकाग्रता में सुधार करने में सहायता करता है और ध्यान देने की अवधि, स्मृति शक्ति आदि को बढ़ाती है। तीन, इस कैप्सूल में कई प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले गुण हैं जो रोगजनकों से संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं और इसमें कई विरोधी भड़काऊ गुण होते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।